मुद्दा है जो बेंकिंग फ्राड होते हैं जो किसी भी प्रकार से आपके खाते से पैसा निकाल लिया जाता है ट्रांजेक्शन करवा लिया जाते हैं कुछ लालच दे कर उस प्रकार की इस्तिती में क्या करें उसके लिए एक बड़ी अच्छी तातकालिक विवस्ता है जो बहुत कम लोगों को भी मालूम है इसमें MHA ने एक नंबर जारी किया है ये नंबर में आपको कई बार दो या तीन बार रिपीट करूँगा 155 260 ये नंबर है 155 260 फोन नंबर है एक सो पचपन 206 ये नंबर को नोट डाउन करके रखिए कभी भी किसी भी कारणवश monsters अगर कोई fraud होता है आपके साथ तो ततकाल इस number पर phone लगाईए उस register number से जो register number banking में banking के transaction के लिए आपने register किया हुआ है उस number से आप phone लगाएंगे तभी काम हो पाएगा यह आवश्यचा के ध्यान रखिए कि आपको जो आपका phone mobile number है या जो भी आपका phone number है जो banking के transaction के लिए किसी प्रगार के banking transaction के लिए registered है उस number से आप ये 155-260 number पे phone लगाईए आप वा phone का आप बताएंगे तो आप से कुछ जानकरिय ली जाएंगी जैसे आपका नाम आपका phone number, bank खाता, card number, wallet जिसमें पैसे गया है wallet जिसमें पैसे कटे हैं जिसमें गया है आदी त्यादी वो जानकरिय आप बता सकते हैं PIN वगेरा आप बिल्कुल मत बताईए क्योंकि इस तरह के number का कोई दूसरा जहां सा दे के आप से PIN वगेरा भी पूछ सकता है तो एक तो यह number आप विशेश रूप से ध्यान रखिए जब आप यह बता देंगे तो यह विवस्ता इस प्रकार से की गई है MHA द्वारा जिसमें साइबर रास्ती साइबर क्राइम ब्यूरो है और जितने भी बेंकिंग पॉर्टल है इंक्लूडिंग रिजर्बेंक सारे बेंक्स सारे जितने भी यूपी आई हैं जितने भी फाइनेशल ट्रांजेक्शन के पॉर्टल है यह सब इससे जुड़े हुए है ततकाल आपका मेसेज इन सभी बेंकिंग संस्थानों को चला जाता है बेंकिंग एजेंसी को चला जाता है क्योंकि जब फ्राड होता है एक बेंक से दूसरे बेंक के में ट्रांजेक्शन होने में थोड़ा टाइम लगता है ये बैंक अपनी फॉर्मलेटी करता है फिर वो दूसरे को ट्रांसफर करता है फिर वो बैंक करता है तब जाके तो वो डूरेशन का जो समय उसमें अगर इनके पास मेसेज पहुच गया तो आपका पैसा उस पूरे रूट में कहीं भी रुख जाएगा अगर माली जे एक बैं इस द्वारा करोणो रूपे वापस हुए है लोगों को ये मालूम नहीं है 155-260 ये एक ऐसा नंबर है इसमें आप इसको जरूर रखिए 24 विदिन 24 आवर्स अगर आप बताएंगे तो 100% आपका पैसा वापस आने की इसमें शिवरिटी रहती है आही जाता है अगर 24 गंट एक्टिव होके सारी सारी सर्च करता है सारा सब कुछ निकालता है और उसके बाद में आपके पैसे वापस कराने की प्रक्रिय होती है या फिर उन्हों को आइडेंटिफाई कर लिए जाता है जिनने ये बदबाशिक